पर ये दोनों चीज़ें आपस में कैसे कनेक्टेड हैं? धरण का और बाकी जो समस्या ज- अ, शरीर में चल रही हैं कैसे कनेक्टेड हैं?
हम जब पैदा हुए थे माँ के पेट से, तो हम कहाँ से जुड़े हुए थे?
जी, अ, जो हमारे नाभि से
नाभि से जुड़े हुए थे। नाभि एक नाड़ू के रूप में माँ के अंदर जुड़ा हुआ था, प्लेसेंटा।
प्लेसेंटा से।
ठीक है। अब हम खा कहाँ से रहे थे उस जब माँ के पेट में थे? नाभि से।
नाभि से, बिल्कुल।
ऑक्सीजन कहाँ से ले रहे थे?
नाभि से।
नाभि से। सुन कहाँ से रहे थे?
नाभि जी,
नाभि से।
तो सारा कुछ नाभि। और जो हम वेस्ट छोड़ रहे थे, अपना कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे थे, या जो हम स्टूल पास कर रहे थे बेसिकली उस टाइम एनर्जी के रूप में, तो नाभि से ही।
जी। जी।
तो इसका मतलब नाभि में सारी नसें जुड़ी हुई हैं।
हम्म।
तो नाभि शरीर का सेंटर होती है।
जी।
बहत्तर हजार नस नाड़ियां हमारे आयुर्वेद के हिसाब से पुराने टाइम में जो बताया गया वो सब ना- नाभि से जुड़ी हुई हैं।
जी। हम्म,
अभी सर्दियों में होठ फटते हैं, समझदार लोग कुछ ना कुछ क्रीम व्रीम लेते हैं, कोई वैसलीन लेता है, यहाँ यहाँ लगाता है, लेकिन जो बेवकूफ लोग हैं वो नाभि में तेल लगाते हैं।
बिल्कुल। होठों पे लगा लेते हैं, जो आयुर्वेद सबसे <laughs>
अब आप मुझे बताओ, बेवकूफों के होठ जल्दी ठीक होते हैं कि समझदारों के?
अब तो जैसा अगर जो बेवकूफ नो- नाड़ी में लगा रहा था उसके जल्दी ठीक होंगे फिर
तो वो बेवकूफ है ना। जैसे आप आजकल की पीढ़ी, युवा पीढ़ी, तो हमें सबको पुरानी पीढ़ी आयुर्वेद की बात करने वाले को तो बेवकूफ कहते हैं।
बिल्कुल,
तो बेवकूफ लोगों की नाभि में जल्दी ठीक हो, नाभि में तेल लगा के ठीक हो जाती है।
जी, जी।
सर्दियों में नब्बे परसेंट बुजुर्ग नाभि में तेल लगाते हैं, ना तो उनके होठ फटते हैं, ना उनकी स्किन की पपड़ी उतरती है।
बिल्कुल। हाँ जी।
जबकि आप देखो एक बीमारी है, आप म, सुनते हो ना, सूरज में जाने से क्या होता है, वो सनबर्न।
सनबर्न जी।
सनबर्न।
नाभि में तेल लगा के निकलो, सनबर्न भी नहीं होता।
अच्छा।
अच्छा।
तो फिर कितना बड़ा साइंस है, लेकिन हमें किसी ने सिखाया नहीं, किसी ने बताया नहीं।
जी।
तो छोटी छोटी बातें हमारे आयुर्वेद में बड़ी अच्छी हैं। आयुर्वेद का ना एक सूत्र है, सर्वेषाणाम रोगाणाम निदानम कुपिता मला, मतलब जितने भी रोग हैं दुनिया में, सर्व रोग, उनका एकमात्र निदान, अगर बॉडी की सफाई कर दो, कुपित मल को निकाल दो, सभी रोग ठीक हो जाते हैं।
जी। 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 हम्म,
डिटॉक्स कर दो।
डिटॉक्स कर दो।
जी।
अब डिटॉक्स में सब कुछ करना है हमें। हमने अपने आंखों को भी डिटॉक्स करना है, नाक का भी करना है, उल्टी की तरह मुंह से गंदगी भी निकालनी है, पसीना भी निकालना है और स्टूल भी पास करना है, यूरिन भी पास करना है।
जी। जी।
जी।
अभी किसी का भी ना तो पेट पूरा साफ हो रहा है,
बिल्कुल।
जी बिल्कुल।
ना किसी का भी यूरिन पूरा निकल रहा है।
हम्म, हम्म।
अब पुरुष लोग खड़े होकर पेशाब करते हैं
जी।
और महिलाएं इंग्लिश टॉयलेट सीट पे पेशाब करती हैं, किसी का भी ब्लैडर खाली नहीं होता।
जी।
आप एक काम करो, आप मेल फीमेल दोनों बैठे हो, एक बार जैसे आप यूरिन करते हो ना, पूरा जोर लगा के अच्छी तरह एक एक बूंद निकाल लो, उसके बाद नीचे बैठ जाओ उकड़ू स्टाइल में और दोबारा जोर लगाओ।
जी। हम्म। जी।
अब दो चार पांच बूंदे फिर आएंगी।
अच्छा।
वो बूंदे आपने रख ली थी अंदर, वहीं से यूटीआई इन्फेक्शन शुरू होता है, वहीं से प्रोस्टेट की प्रॉब्लम शुरू होती है मेल्स में, वहीं से आजकल सेक्स के प्रति हमें अनिच्छा पैदा हो रही है, जो हम सुनते हैं लिबिडो सुनते हैं कि अनिच्छा या सेक्स में कमजोरी, एक्चुअल में हमारी बॉडी की गंदगी साफ नहीं हो रही।
हम्म।
अब इंग्लिश टॉयलेट सीट पे आप बैठ के ना एक बार पूरी पॉटी कर लो, पूरा अच्छी तरह पूरा जोर जोर लगा लो, जहां से जितना दम लगाना लगा लो और फिर वॉश भी कर लो, उसके बाद दोबारा नीचे बैठ के जोर लगाओ, इतना सा फीकस मटेरियल फिर बाहर आएगा।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
इसका मतलब उसको लेके आप घूमने वाले थे
हम्म, हम्म।
जी।
पूरा दिन। अब यही बवासीर है, यहीं से फिशर शुरू होता है, यहीं से इन्फेक्शन शुरू होता है, यहीं से फिस्टुला शुरू होता है।
हम्म। जी।
मतलब हमारा मल भी पूरा निकल नहीं रहा बॉडी का, तो कितनी बड़ी अंग्रेजों ने ना गंद मार दिया हमारे देश का।
हम्म।